जीओं इतने लिकड़्या जाने, कुवे बीच धकादीरी, ओमर के पांडा छूटेगा मैं, इसे घर में ब्यादीरी ओमर के पांडा छूटेगा मैं, इसे घर में ब्यादीरी, ओमर के पांडा छूटेगा मैं, इसे घर में ब्यादीरी आठमी में फेले होया, ओ भी ये पास बतावें थे ओमर के पांडा छूटेगा मैं, इसे घर में ब्यादीरी माबाना का कहना मानने, माबाना का कहना मानने, वो थे बहुत वकेल होया, इसे किसे गेल न करिये, जिसा मेरी गेल होया हाँ जी नाजरीन, यो कलाम से, यो गीत से, यो गाना से, मेरे उन माबाप वास्त है, जो अपनी बेटियां का ब्याद, उनकी मर्जी के बगैर करें हैं, उन से पूछते कोनी, और ना अगला जोड देखते हाँ जी, हमने जब भी अपने बच्चियां का ब्याद करना है, तो आगे जोड जरूर देखना है, यो अमारा फर्ज भी बने है, और हमारा इसलाम जो मजब है, वो भी हमें इसकी इसकी इजासत देवे हैं, बिल्कुल जी, आज मैं तोड़े वास्ते एक मैसिज, एक हर्या उन्हादी शादी करनी है, तो एज जरूर देखने के अगला जड़ा चुए रहे हैं, जिन्दना अला साब पढ़ने ले पहे हैं, क्या हूं दे काबिल भी है, उनको पसंद भी है, या उन्हादा वो ख्याल भी रख सकते के नहीं रख सकता, ना तेवाल एजड़े गीत दे बोल हं, इहो सारी धियानाल ना थी वे, कि ओ सारी जिन्दगी दा उन्हादा को पच्चतावा रहे हैं, जहां बिलकुल नाजरीन, ये मैसिज हर्यानवी जुबान में, और सराइकी में, और फिर मैं अर्दू में आप से बात करने लगा हूं, कि हमें अपनी बेटियों का ज बालिक जब तक ना हो जाएं, उनकी शादी नहीं करने हैं, क्योंकि छोटी उमर की शादी हमेशा नुकसान देती है, अक्सर हमने देखा, और सोशल सवाज में ये काम भी करते हैं, कि छोटी उमर की शादियों में बच्चीयों के साथ बहुत ज्यादा मसाइल पेश आते है जच्की के दोरान अक्सर की डैथ हो जाती है, और बाद में जब वो माएं बनती हैं तो वो अपने बच्चों की परवरिश उस्तरा से नहीं कर सकती और नोबत तलाग तक चली जाती है, तो हमें अपने घरों में इसको इंपलिमेंट करना है, अपनी बच्चीयों की शादि तमाम दोस्तों तक जरूर पहुँचाएं और देखते रहें हमारा ये सोशल चैनल जो है, ताकि आपको इस्तरा की वीडियो मिलती रहें, बहुत शुक्रिया